तो राजनिती छोड़ काहे नहीं देते हो काहे जरू थाया राजनिती में आने की अगर इतना चोटा सा काम नहीं होता तो काहे बोटरों को परशान कर रहे हो ये भाशन मैंने सुना उस व्यक्ति से जो बड़ा साध्रान व्यक्ति था सुनो बेहनो भाईयो अगर मेरा बोट लेना है तो पहले ये तै कर लो के E.B.M. अच्छा है या नहीं क्योंकि बात में आप शिकायत करोगे अगर हाथ जाओगे के E.B.M. खराब था E.B.M. में बोट डाला पता नहीं कहां गया E.B.M. में ये बटन दबाया तो वो आ गया E.B.M. में गलवड़ी थी E.B.M. हैक हो गया ये तो रिमोट से भी चलताता है अरे जब वो सेटलाइट रिमोट से यहां से बदल सकता है तो E.B.M. की क्या उकात है अरे ये तो सेटलाइट से भी चलता है जब मोबायल को बदल सकते हैं हैक कर सकते हैं तो E.B.M. क्या है E.B.M. पहले से ही सेट है E.B.M. उसके घर में मिला E.B.M. उसके यहां मिला मेरे तो महले में 400 बोट थे सारे पड़े मगर EVM में 4 नहीं आए मेरा बोट कहां गया EVM तो एक कंपणी खास बनाती है जो एक पार्टी की कंपणी है EVM तो बदल दिये गए ये सारी बाते हारने के बाद हारा हुआ आदमी कहता है अगर जो व्यक्ति जीत जाता है वो कहता है EVM ठीक था EVM का भरोध राजनेतिक पार्टी कोई नहीं करती मगर EVM की चर्चा चारो तरफ आती है कोई जना आंदोलन या कोई आंदोलन ऐसा नहीं है कि किसी पार्टी ने ये कहा हो कि EVM को बदलो तब हम चुनाब लड़ेंगे या हम चुनाब का वहिसकार करते है या हमारे एरिया में आप EVM से बोट में डलवाओ हमारे एरिया में तो कागश से ही डलवाओ बैलट से डलवाओ चाहे भले ही पूरे देज में आप EVM से डलवाओ कोई व्यक्ति इस बात के लिए कोई पार्टी इस बात के लिए नहीं कहती कि EVM खराब है या अच्छा है जीत गए तो चुप हो जाते हैं हार गए तो रोना रोते हैं ये दो मुही बात नहीं चलेंगे आप जब हाते हो तो EVM को दोस्त बताते हो और जीतते हो तो चुप हो जाते हो भई आप उसको accept क्यों करते हो चुनाब से पहले ही आप कहतू ना कि EVM से चुनाब होगा तो हम खड़े ही नहीं होंगे लड़ेंगे नहीं और या हम EVM से जीत भी गए तो हम उसको जीत नहीं मानेंगे कुछ अपना स्टेंड एक फिक्स करो क्योंकि आप यहां की जनता को भारत की जनता को हमारे जैसे लोगों को परिशान मत करो हमें बड़ा दुख होता है कि जब हम वोट डाल के आते हैं और वोट का परड़ाम आता है तो कहते हैं कि जिस मसीन में वोट डाली वो मसीनी ठीक नहीं थी यह तो EVM गवड है पूरी दुनिया में EVM नहीं चलता भारत में चलता है क्यों चलता है EVM को उटाना चाहिए EVM के वारे में रोज एकाद एकाद पोस्ट आजा दिये EVM उटाना चाहिए तो क्यों उटाना चाहिए जो वोट ले रहे हैं लियता जिनकी पार्टियां है वो तो कोई बोल नी रहा इसलिए जब आप मेरा वोट लेने आओ तो सबसे पहले ये डिशाइड करके आना कि वोट EVM से लेना है या बैलट से लेना है अगर EVM से लेना है तो अपने मूगों बंद रखना फिर बाद में हारने जीतने पर EVM को दोस्मत देना और अगर EVM से वोट को नहीं लेना है तो बैलट लेके आना फिर कहना जी हमें तो बैलट से वोट चाहिए तो बैलट पर लेके आना मगर यह तैप एले करना मेरे दरवाजे पर आने से पहले और बैलेट आसान हो सकता है क्योंकि बैलेट तो छपता ही है जो करमचारी डूपी पर होते हैं उनके लिए बैलेट छपता है तो जो लोग बैलेट से वोट डलना चाहते हैं वो बैलेट लेने जिनको एबियम पसंद है वो एबियम पर डालें दोनों तरीके भी हो सकते हैं और इसको decide पहले करो चुनाब के बात चैचै महमें महमें ऐसा लगता है जैसे हारी हुई बिल्ली और खंबे को नौच रही है एक खिशियान अच्छा नहीं लगता हमें अपने वोट की वैलू बड़ी खराब लगती है हम इतने मेना से वोट डाल के आए और आपने कह दिया एबियम खराब है आपकी जुम्हतारी है कि आपको वोट हमारा किस से लेना है एबियम से लेना है या बैलट से लेना है आप टै करो आप राजनिति पार्टियों नेता आपको बनना है देशा आपको चलाना है और आप में अगर इतना माद्दा नहीं है कि आप एलेक्शन से पहले ये टै कर सको या आपको वोट एबियम से लेना है या बेलट से लेना है तो राजनिती छोड़ काहे नहीं देते हो काहे जरू था राजनिती में आने की अगर इतना छोटा सा काम नहीं होता तो काहे बोटरों को परिशान कर रहे हो ये भाशन मैंने सुना उस व्यक्ति से जो बड़ा साध्रान व्यक्ति था बड़ा मस्त बोला हो साथ उसने थोड़ी शी दारुबारुपी रख्योंगी बड़ा परिशान था बड़ा तर्ष्ट था खुब बहनों भाईयों बहनों भाईयों कर रहा था और फिर कहने लगा कि मेरा बोर्ट लेना हो तो मेरे धरवाजे पे तैका के आना बैलेट है तो बैलेट लेके आना और एवी एम है तो एवी एम लेके आना बाद में नहीं करना कुछ भी चैचे में ऐसा इस तैल से वो बोल के गया तो मुझे उसकी बात बड़ी अच्छी लगी कि भई आपने चुनाव लड़ना है जीतना आपने है तो आप इतने करो कि आपको बोट किसे लेना है बात में अच्छा नहीं लगता देश की बेज़ती होती है बोटरों की बेज़ती होती है सब की बेज़ती होती है धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो ओडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते है कहीं भी चला सकते है आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते है इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं, वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उनी की बात को सलभासा में बताते है हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद तंगं सरेनं गच्छामी तंगं सरेनं गच्छामी तुम्तियं पी बुद्धं सर्नं गच्छामी तुम्तियं पी बुद्धं सर्नं गच्छामी तुम्तियं पी धम्ममर्सर्नं गच्छामी भूतियं पी दम्मं सर्णं गच्छामी, भूतियं पी सर्णं सर्णं गच्छामी, ततियं पी बुद्धं सर्णं गच्छामी, ततियं पी धुल्थम्द सर्मं कच्छामी, ततियं पी धंधम्मर सर्मं कच्छामी, ततियं पी धंधम्मर सर्मं कच्छामी, ततियं पी धंधम्मर सर्मं कच्छामी, ततियं पी जंधमर सर्मं कच्छामी, ततियं पी जंधमर सर्मं कच्छामी, ततियं पी जंधमर सर्मं पिसन्दम सर्णं तर्चादी सर्णं तर्चादी कामेस मिच चरविर्मनी सिखापदं स्माधियामी